प्रभु मैं तेरा तेरा तेरा, तू मेरा मेरा मेरा, मैं तेरा तेरा तेरा, तू मेरा मेरा मेरा।
संसार की गुलामी, मैया ने कहा ना कि ये सभी पुजारी हैं, अर्थ सही है, सभी व्यक्ति पुजारी ही तो हैं। कोई धन का है, कोई सत्ता का है, कोई अपने अहम पोषण का है, हर व्यक्ति पुजारी है यहाँ पर। पर ईश्वर की पूजा करनी चाहिए। असत संसार में सत्य वस्तु परमात्मा है, इसी की सदैव अगर नजरें पूजा करती रहे तो वो पुजारी श्रेष्ठ। संसार में गुलामी तो करनी किसी ना किसी की, जिसकी आदमी पूजा करता है उसकी गुलामी करता है, ठीक है। पत्नी गलत भी कहती है पर डर के मारे पुजारी होता है, तो समझ रहे हो ना आप लोग, जैसा आजकल होता है। तो किसी ना किसी की गुलामी तो इंसान करता ही है। हम ये कहते हैं क्यों ना परमात्मा की, क्यों ना महापुरुषों की गुलामी की जाए, तो सारे बंधनों से यूं ही मुक्त हुआ जाए। सौ टका सच्ची बात है। हाँ। तो हम इसीलिए बार बार कुछ कुछ, आज मैया का स्वास्थ्य ठीक नहीं था सही में, पर फिर भी चेहरे पर नहीं आया, तो हमने सोचा कि ये चीज़ आपको दिखनी चाहिए, प्रत्यक्ष दिखनी चाहिए कि वो कैसे अपने आप को मैनेज कर लेते हैं। ये भी एक मैनेज करने का तरीका ही तो है। हम अपनी लाइफ मैनेज नहीं कर पाते, हम दो संबंध मैनेज नहीं कर पाते, हम संसार के सारे बाहर के इसको ठीक कर, उसको ठीक कर, उसको ठीक कर, उसको ठीक कर, ये संबंध निभा ले, वो निभा ले, पर एक ही मात खा जाते हैं कि हम अपने आप को मैनेज नहीं कर पाते। गाड़ी बहुत अच्छी है, गाड़ी का रंग बहुत अच्छा है, एसेसरीज बहुत अच्छी है, ब्रांड बहुत अच्छी है, पर गाड़ी चलाना नहीं आता है ना। जीवन बहुत अच्छा है, बहुत सुख संपदा है, वैभव है, ऐश्वर्य है, खाने को दो रोटी मिलती है, दो समय का भोजन मिलता है, सब कुछ अच्छा है, पर जीवन जीना नहीं आता, अपने जीवन को चलाना नहीं आता। और महापुरुष अपने जीवन को चला लेते हैं तो उनका सब कुछ चला, ठीक ठाक चला लेते हैं, सब ठीक चल जाता है। तो हम दूसरों को संभालते संभालते अपने आप को खपा देते। ये हमारी सबसे बड़ी भूल, सबसे बड़ी कमजोरी कि हम अपना जीवन ड्राइव करना नहीं जानते। गाड़ी बहुत अच्छी दी है भगवान ने, दी ना, मनुष्य मतलब गाड़ी ही है। सोच दी, समझ दी, बुद्धि दी, विवेक दिया, विचार दिया, योग्य अयोग्य का दूध पानी का विचार दिया है।
फिर भी उसका उपयोग नहीं दिया, हमने नहीं किया। तो हम इसीलिए कोशिश करते हैं कि कभी-कभी महापुरुषों के जीवन से आप लोग प्रत्यक्ष कुछ ले पाओ तो सौभाग्य है। इसीलिए मैंने आपको ये बात कही कि मैया जी की का स्वास्थ्य ठीक नहीं, आपको चेहरे से नज़र आता है, ऐसे आपको नहीं, कईयों को नहीं आता है। डॉक्टर तो बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, कहते हैं कौन बीमार है, कौन अस्वस्थ है, किसकी रिपोर्ट है, आप ऐसे होने ही नहीं चाहिए। फिर भी है, फिर भी मुस्कुराते हैं, चेहरे पर शांति है, आपको शांति मिलती है, वो कभी चेहरे पे शिकन नहीं आती। कैसे मैनेज करते हैं? कोई तो बात है ना, उस मैनेज करने के लिए कुछ तो विचार होगा ना। और व्यक्ति के विचार ही शरीर को प्रभावी करते हैं। आप सोचते हैं ना मैं बीमार हूँ बीमार हूँ, तो स्वस्थ व्यक्ति भी बीमार हो जाता है। और बीमार व्यक्ति भी ये सोचता है कि मैं तो आत्मा हूँ, ये शरीर का धर्म है, तो दूसरों को भी स्वस्थ कर देता है। ये मैनेजमेंट का तरीका है। हम तो बहुत मैनेजमेंट के गुर सीख लेते हैं, दस पंद्रह बीस पच्चीस नौकरों को चला लेते हैं, अपने मन को नहीं चला पाते। सबसे बड़ी दिक्कत है मनुष्य की। मनुष्य मतलब मन वाला मनुष्य है, जैसे मन है मनुष्य है, तो मनुष्य कहा ही जाता है जिसके पास मन है। तो मन को मैनेज करना है, वो आ जाए, जीवन संवर जाए। हम इसीलिए कोशिश करते हैं। मैया से थोड़ा वो तानसेन थे ना, तो अकबर ने पूछा कि तानसेन तुम इतना अच्छा गाते हो, तुम्हारे गुरु कितना अच्छा गाते होंगे। तानसेन गाते थे तो बारिश आ जाती थी, सरस्वती की मूर्ति उभर आती थी। अकबर ने बोला कि तानसेन तुम बहुत सुंदर गाते हो, तुम्हारे गुरु कितना सुंदर गाते होंगे। बोले मेरे गुरु की तो बात ही मत पूछो, वो गुरु है। बोले कभी सुनवाओ उनसे, कभी हरिदास से सुनवाओ कोई ऐसा राग। बोले मेरे गुरु ऐसे नहीं गाएंगे, कैसे गाएंगे? जैसे गा सकते हो, पर मुझे सुनना तानसेन एक बार आपके गुरु को। मेरे गुरु जंगल में रहते, झोपड़ी में, चलोगे? भेस बदल कर चलो, चलने को तैयार हूँ। अकबर के साथ तानसेन अपने गुरु के पास अकबर को ले गया। अकबर से कहा कि आप झाड़ियों में छुपे रहो। तानसेन गए और एक राग गाया, राग गाया और उल्टा सीधा गाया।
जब उल्टा सीधा राग गाया तो हरिदास को थोड़ा गुस्सा आया और हरिदास कुटिया से बाहर निकले और बेवकूफ, ऐसा सिखाया था मैंने, मैंने तुम्हें यह सिखाया था। गुरुजी मुझे तो जितना याद था, क्षमा याचना, क्षमा प्रार्थी हूं मैं, मुझे यही याद रहा, तू मूर्ख है इसलिए तुझे ये याद रहा। गुरुजी मूर्ख भी तो आप ही का हूं ना, मेरी गलती को कौन सुधारेगा, गुरु ही ना। गुरुजी मैंने जो जो राग और सुर गलत गाए, कृपया मुझे सीधे रागों का ज्ञान कराइए। तब हरिदास ने गाया उसकी गलती को ठीक करने कि तुम ठीक नहीं कह रहे हो, ठीक नहीं गा रहे हो। और हरिदास ने गाया तो हवाएं रुक गई, पक्षी की चहचहाट थम गई, वातावरण में खुशबू फैल गई। अकबर ने जब उनकी आवाज सुनी तो उसकी चेतना जाती रही। बेहोश होकर अकबर उस झाड़ी के पीछे गिर पड़े। इतना सुंदर चेतना को जागृत करने वाला गाया। दिशाएं मानो सब वहीं की वहीं ठहर गई हरिदास के उस राग को सुनने के लिए। हल्की हल्की ठंडी ठंडी हवाएं जैसे शरीर को सुकून देती ऐसी ठंडी ठंडी हवाएं चली और उस हवाओं में कभी दिव्य खुशबू, दिव्य सुगंध, कभी गुगल की, कभी कोई, कभी कोई, कभी फूलों की ऐसी खुशबू आती रही और कर्णप्रिय आवाज। अकबर अपने आप को संभाल नहीं पाए और मूर्छित होकर गिर पड़े। दस मिनट, पंद्रह मिनट, आधा घंटा, एक घंटा, ढाई घंटे पूरे अकबर को होश नहीं आया। हरिदास गाना गा के, अब समझ में आया, राग वैसे नहीं ऐसे गाया जाता है। तानसेन ने टेढ़ी नजर से देखा कि महाराज मेरी कपट के लिए क्षमा करिएगा, अगर तो मैं कहता कि आप गाओ तो आप गा नहीं, गाते नहीं, इसलिए मैंने उल्टा गाया ताकि आप सुल्टा करो उसको। आपसे बुलवाने के लिए ये सब मैंने किया, क्योंकि महाराज अकबर ये मन से कह रहा है, अगर उस समय कहता तो श्रापित हो जाता शायद। हरिदास जी चले गए। तानसेन अकबर के उठने का इंतजार कर रहे बाहर खड़े खड़े। तानसेन ने पानी का छिड़का मारा, बादशाह शहंशाह उठिए। अकबर जैसे ही आंखें खोलते, माशाअल्लाह क्या सुंदर आवाज पाई है आपके गुरु ने, क्या दिव्य सुगंध है आपके गुरु की आवाज में। आवाज तो मुंह से गाते पर खुशबू नाक में आती है, ऐसा कैसे? तानसेन आप ऐसा क्यों नहीं गा सकते हैं?
जहाँ पना, क्योंकि मैं भारत के बादशाह के लिए गाता हूँ और मेरा गुरु ब्रह्मांड के बादशाह के लिए गाता है, इसीलिए उसमें वो आवाज़, इसीलिए उसमें वो दम है, वो आवाज़ है। मैं भारत के बादशाह को खुश करने के लिए गाता हूँ और वो जगत के बादशाह को खुश करने के लिए गाते हैं। तो हम भी सोचते कभी-कभी उल्टी सीधी क्रियाएं करके अगर सच्ची सच्ची सलाह मिलती है, सच्चे सच्चे वचन मिलते हैं, तो उल्टा करना सही है। तो खैर, हम चाहते हैं कि जो एकांत प्रिय साधु महापुरुष होते हैं, उन्होंने अपने जीवन में कैसे अपने आप को मैनेज किया, कैसे अपने मन को संभाला है। बहुत सारी दिक्कतें एक मनुष्य जन्म लेने पर होती है और इस रास्ते पर चलने पर तो ज़्यादा, क्योंकि मन कभी इधर कभी उधर, ये स्वाभाविक होता है। जब आप संसार को देखते हो ना, आपको लगता है छोड़ना इसमें क्या पड़ा, थोड़ा कर लेने दे, थोड़ा भोग लेने दे। ये सभी के मन की दिक्कत होती ही है और मन है तो चलना स्वाभाविक भी है। तो हम सोचते कि कभी-कभी जब महापुरुष हयात हैं तो क्यों ना वो डायरेक्ट दे दिया जाए। कोशिश करनी चाहिए कि हम महापुरुषों के जीवन का अनुसरण करें और अपने आप को, जैसे वो अपने आप को, अपने जीवन को उन्नत किए हुए, वैसे हमें भी प्रेरणा मिले और बल मिले। कृपा है तभी तो नज़र डालते, कृपा है तभी तो इतना मुस्कान देते ना। तो कृपा तो है, हमें उसे, उस कृपा के लिए पात्र सीधा करना आ जाए बस। राम राम।